Good morning kids. Today we are going to revise इ की मात्रा। किड्स, ये क्या है? ई। और इसकी मात्रा कैसी होती है? लेफ्ट हैंड साइड कर्व करती है हमारी। और ई से क्या होता है? इमारत, इनाम और ई से इमली। किड्स, मिस ने आपको पहले भी बताया था, जो ई की मात्रा होती है वो बाएं हाथ की फ्रेंड होती है, यानी हमारे लेफ्ट हैंड की फ्रेंड होती है। जो इसका कर्व होता है, जो ये मात्रा होती है, ये किस साइड आती है? लेफ्ट हैंड साइड आती है व्यंजन के। सो किड्स, आज हम क्या करेंगे? आज हम ई की मात्रा के सभी एक्सरसाइज का एक बार रिवीजन करेंगे। तो फर्स्ट हमारे यहाँ पे क्या दिए हुए हैं? व्यंजन दिए हुए हैं। इन पर हमें क्या लगानी है? ई की मात्रा। ई की मात्रा का साउंड जो होता है वो कैसे आता है किड्स? जल्दी आता है। और हमेशा ये ध्यान रखिए कि जो ई की मात्रा होती है वो लेफ्ट हैंड की फ्रेंड होती है, लेफ्ट हैंड साइड व्यंजन के कर्व करती है। तो स्टार्ट करते हैं और आप मेरे साथ बोलेंगे भी। ओके किड्स, ये क्या लिखा है? क व्यंजन। क। जब इस पर ई की मात्रा आई तो ये क्या बन गया? की। क्या बोलेंगे इसे? की। इसी तरीके से ये क्या है? ज व्यंजन। ज। जब हमने इस पे ई की मात्रा लगाई तो ये बना जी। जी। ई की मात्रा के साथ व्यंजन का साउंड भी छोटा हो जाता है, उसे भी हम जल्दी बोलते हैं। व, वी, त, ती। आप देख रहे हैं जो कर्व आ रहा है व्यंजन के राइट हैंड साइड पे आ रहा है। और आपको ये ध्यान रखना है कि ये जो व्यंजन की स्टैंडिंग लाइन होती है, इससे आपको मात्रा को स्टार्ट करना है। जो कर्व लेना है लेफ्ट, ये आपकी स्टैंडिंग लाइन से स्टार्ट करके लेना है किड्स। फ, फी, फ। जब हमने इस पे ई की मात्रा लगाई तो ये क्या बना किड्स? फी, फी। इसी तरीके से हम ई की मात्रा वाले शब्द बनाएंगे। ओके किड्स, अब आप देखिए क्या लिखा है। पहले कौन सी मात्रा लगी है? ये ई की। द, व, स। तो क्या शब्द बनेगा किड्स? दि वस, दि वस, दिवस।
दि, व, स, दिवस। आपको सभी शब्दों को बोलकर लिखना है। र, इ, व, र, वि र, वि। देखिए, व व्यंजन पे आई है और यहाँ पर भी व व्यंजन से पहले ई की मात्रा है, यानी व व्यंजन के लेफ़्ट हैंड साइड पे र, वी. की, ता, ब, किताब किताब। बार बार आपको मैं एक ही बात बता रही हूँ किड्स, जो ई की मात्रा होती है उसका जो उच्चारण होता है वो हम जल्दी करते हैं और उसके साथ आए व्यंजन का भी जो उच्चारण होता है वो क्या होता है, जल्दी होता है। जो साउंड होती है वो हमें जल्दी आती है। यही कुछ बातें अगर आप ध्यान रखेंगे तो आप दोनों ही मात्राओं में, छोटी ई और बड़ी ई की मात्राओं में कंफ्यूज नहीं होंगे। ओके किड्स। ति लक तिलक, ति लक तिलक, ति ल क तिलक। आइए ऐसे ही हम कुछ शब्द पढ़ते हैं और उन्हें समझते हैं। कि ला किला, ब नि या बनिया, मा ली श मालिश। एक तरीका है हम मात्रा के साथ, व्यंजन के साथ ही मात्रा को पढ़ें, और दूसरा तरीका क्या है हमारा रीडिंग का, क इ ल आ कि ला, ब न इ बनी, य आ बनिया, म आ मा, ल ई ली श मालिश। आप कोई से भी तरीके से कोई सी भी फॉर्म में आप रीडिंग कर सकते हैं। या तो आप व्यंजन के साथ ही मात्रा को रीड करिए या फिर आप अलग-अलग भी बोल सकते हैं। पर आपको शब्दों को कैसे नहीं बोलना किड्स, ये क है, इसको के नहीं बोलना, इसको का नहीं बोलना, ये क व्यंजन है। और जब इस पर ई की मात्रा आ जाएगी तो ये क्या बन जाएगा किड्स, की बन जाएगा। सो किड्स, होप आपको रिवीजन से ई की मात्रा समझ आ गई होगी। अब हमें क्या करना है किड्स, हमें यहाँ कुछ चित्र दिए हुए हैं और जो हमारे व्यंजन लिखे हैं वो क्या है, अधूरे हैं। जो हमारे शब्द लिखे हैं वो अधूरे हैं। हमें हमें क्या करना है, चित्रों को देखकर उन्हें पूरा करना है। अब यहाँ क्या बना है, किताब। और यहाँ क्या लिखा है किड्स? त, आ, ब। तो क्या मिसिंग है यहाँ? की। तो हमें क व्यंजन पे इ की मात्रा लगानी है। क, इ। क्या बन गया किड्स ये? किताब। क्या है ये? चित्र देखकर बताइए आप मुझे। राइट, गुड। पिन। और यहाँ क्या लिखा है? सिर्फ़ न व्यंजन लिखा है। कौन सा व्यंजन मिसिंग है? प व्यंजन। और उस पर क्या आएगी? ई की मात्रा। वेरी गुड। क्या बन गया किड्स ये? पी, न, पिन। अब चित्र देखिए, किसका चित्र है? चिड़िया। और यहाँ क्या लिखा है? ड़ी या। क्या मिसिंग है? ची। तो च व्यंजन पे हम क्या लगाएँगे किड्स? ये हमारा च व्यंजन है, इस पे क्या आनी है? इ की मात्रा। तो हम लेफ़्ट हैंड साइड से कर्व लेंगे और ये क्या बन गया? चि ड़ी या, चिड़िया। अब ये किस चीज का चित्र है? गिलास। यहाँ क्या लिखा है? ल आ स। क्या मिसिंग है किड्स? गी। ग व्यंजन पे इ की मात्रा लगा के ये क्या बन जाएगा? गिलास। सो किड्स, आप भी प्रैक्टिस करेंगे ई की मात्रा का। आप शब्दों को बोलकर भी देखेंगे और लिखकर भी देखेंगे। So kids, bye bye, see you in the next video.